Punjab विधानसभा चुनावों से पहले विपक्षी दलों के हाथ केंद्र सरकार ने एक और मुद्दा थमा दिया है। दरअसल केंद्र सरकार ने बीएसएफ के जांच का दायरा बढ़ा दिया। Punjab सीमावर्ती राज्य है और केंद्र के इस फैसले से राज्य के आधे भाग पर सीधे सीधे बीएसएफ का नियंत्रण हो गया है, जिसे लेकर Punjab में हंगामा मचा हुआ है। Punjab सरकार ने केंद्र को निशाने पर ले लिया है तो Punjab के लगभग सभी दलों का साथ Punjab सरकार को मिल गया है। Punjab में साल 2022 की शुरुआत में विधानसभा चुनाव होने हैं। सभी राजनीतिक दलों ने यहां प्रचार भी शुरू कर दिया है। कांग्रेस, आप, अकाली, बीएसपी गठबंधन की ओर से लगातार राजनीतिक कार्यक्रम हो रहे हैं। हाँ, बीजेपी जरूर यहां राजनीतिक कार्यक्रम नहीं कर पा रही है, क्योंकि बीजेपी को किसानों का डर लग रहा है और किसान भी बीजेपी के किसी भी राजनीतिक कार्यक्रम को होने नहीं दे रहे हैं। इस बीच केंद्र की बीजेपी सरकार ने Punjab को एक और मुश्किल में डाल दिया है, जिसके खिलाफ सभी राजनीतिक दल लामबंद हो गए हैं। दरअसल Punjab में बीएसएफ की जांच का दायरा जो पहले 15 किलोमीटर था, उसे केंद्र सरकार ने बढ़ाकर 50 किलोमीटर कर दिया है। Punjab के अधिकांश जिले बॉर्डर से सटे हुए हैं, इसीलिए Punjab का आधा हिस्सा इस नियम के चलते बीएसएफ के अधीन आ गया है। केंद्र के इस फैसले के खिलाफ आज राज्य के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने सर्वदलीय बैठक बुलाई। बैठक में राजनीतिक दलों ने केंद्र के फैसले का खुलकर विरोध किया। Punjab सरकार ने केंद्र सरकार के इस फैसले को राज्यों के अधिकार क्षेत्र में दखलंदाजी बताया, साथ ही इस फैसले को एक तरफा और अलोकतांत्रिक भी करार दिया। सर्वदलीय बैठक में सभी दलों ने सर्वसम्मति से एक प्रस्ताव पारित किया कि इस अधिसूचना को अगर वापस नहीं लिया गया तो इसके खिलाफ Punjab विधानसभा सत्र बुलाया जाएगा। इस सर्वदलीय बैठक में आम आदमी पार्टी, शिरोमणि अकाली दल, लोक इंसाफ पार्टी और शिरोमणि अकाली दल यूनाइटेड के कई नेता ने बीएसएफ सीमा क्षेत्र के विरोध में सुर में सुर मिलाए। इस बैठक में बतौर Punjab कांग्रेस अध्यक्ष नवजोत सिंह सिद्धू भी शामिल हुए थे। वहीं बीजेपी ने बुलावा भेजे जाने के बावजूद इस बैठक का बहिष्कार कर दिया। DB Live की रिपोर्ट।